हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम समझेंगे कि antioxidants क्या होते हैं, इनका एक्चुअल मीनिंग क्या है, एंटीऑक्सीडेंट क्या हमारे फूड को रेंसिड होने से बचा सकते हैं। तो ये सभी चीज़ें हम आज के इस वीडियो में क्लियर करने वाले हैं। मेरा नाम तुषार, तुषार भारद्वाज, और ये आपका अपना फेवरेट चैनल Science World. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो को एंटीऑक्सीडेंट के टॉपिक के साथ। एंटीऑक्सीडेंट, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो एंटीऑक्सीडेंट जो ये वर्ड है इसको फ्रैक्शनेट किया हुआ है, दो पार्ट में बांटा हुआ है। एंटी मतलब अगेंस्ट, ऑक्सीडेंट मतलब ऑक्सीडेशन। अब सबसे पहले हम लेंगे ऑक्सीडेशन का मतलब क्या होता है। देखिए, ऑक्सीडेशन का मतलब है कि ऑक्सीजन का ऐड होना, तो जनरल भाषा में उसको क्या बोल देते हैं कि ऑक्सीडेशन प्रोसेस, या सिंपल लैंग्वेज में उसको ऑक्सीडेशन बोलते हैं कि भाई जब किसी मटेरियल के साथ ऑक्सीजन ऐड होती है या ऑक्सीजन की प्रेजेंस में वो रिएक्शन कैरी आउट हो रही है तो उसको हम ऑक्सीडेशन प्रोसेस बोलते हैं, ठीक है। लेकिन जैसे कि यहाँ पर नाम लिखा हुआ है एंटीऑक्सीडेंट, मतलब ऑक्सीडेशन ना होने देने वाला, तो कुछ ऐसे केमिकल सब्सटेंस, कुछ ऐसे मटेरियल जो ऑक्सीडेशन प्रोसेस को नहीं होने देते, उनको एंटीऑक्सीडेंट कहा जाता है। तो antioxidant are those substance या those chemical substance which prevent the process of oxidation, तो these are called antioxidant. Clear? तो याद रखिएगा आप, एंटी मतलब अगेंस्ट, ठीक है, किसके अगेंस्ट? ऑक्सीडेशन प्रोसेस के अगेंस्ट। अब सबसे खास बात, इनका जो यूज है वो यूज क्या है? रेंसिड होने से बचाते हैं, हमारे फूड को स्पॉइल होने से, खराब होने से बचा लेते हैं। अगर आप इन मटेरियल्स को, इन एंटीऑक्सीडेंट सब्सटेंसेस को ऐड कर देते हैं अपने फूड में, तो फूड में जो ऑयली पार्ट होता है, जो फूड हमारा होता है, वो काफ़ी समय तक चल पाता है। पर कैसे, किस वजह से ऐसा हो पाया, उसके लिए बेसिक कारण है ये जो एंटीऑक्सीडेंट केमिकल सब्सटेंस होते हैं ये हमारे फूड को ऑक्सीडाइज नहीं होने देते, ऑक्सीजन की रिएक्शन नहीं होने देंगे, जिसकी वजह से क्या होगा, फूड काफ़ी समय तक चल पाएगा, खराब नहीं होगा, रेंसिड नहीं होगा, स्पॉइल नहीं होगा, ठीक है। कहा जाता है कि अगर हम अपने फूड में antioxidants का इस्तेमाल करते हैं तो हमारा फूड रेंसिड नहीं होता है। क्लियर? अब क्या एग्जाम्पल हो सकते हैं एंटीऑक्सीडेंट के? देखिए, number first B H T, second B H A. B H T की फुल फॉर्म होती है ब्यूटाइलेटेड, ब्यूटाइलेटेड हाइड्रोक्सी, बी मतलब ब्यूटाइलेटेड, एच मतलब हाइड्रोक्सी, टी मतलब टोलुइन, ठीक है।
नेक्स्ट, वैसे तो बहुत सारे antioxidants हैं पर इनका काफी यूज किया जाता है। ब्यूटाइलेटेड बिल्कुल सेम है, देखिए स्टार्टिंग जो वर्ड है ब्यूटाइलेटेड, एच मतलब हाइड्रोक्सी, लेकिन यहां पर टी आ रहा था और यहां पर ए है, तो ए के लिए क्या लिखेंगे हम? एनिसॉल। ठीक है, तो ब्यूटाइलेटेड हाइड्रोक्सी टॉलुइन और ब्यूटाइलेटेड हाइड्रोक्सी एनिसॉल, ये वो दो केमिकल सब्सटेंस है जिनको हम antioxidants कहते हैं। क्या बोलते हैं इनको हम? antioxidants, जो काफी ज्यादा इस्तेमाल किए जाते हैं। और कैसे हमारे काम आते हैं ये? ये फूड में जो ऑयल कंटेंट होता है, जो फैट पार्ट होता है, उसको ऑक्सीडाइज नहीं होने देते। ऑक्सीडाइज से मतलब है ऑक्सीजन की रिएक्शन नहीं होने देंगे, जिसकी वजह से हमारा फूड काफ़ी समय तक चल पाएगा, खराब नहीं होगा, मतलब रेंसिड नहीं होगा। तो इस तरीके से हमें, इस तरीके से हमें एक और टॉपिक क्लियर होता है कि रेंसिडिटी क्या होती है। रेंसिडिटी एक वो कंडीशन है जिसमें फूड कैरेक्टराइज्ड किया जाता है अनप्लीजेंट स्मेल के द्वारा। ठीक है, जब हमें किसी फूड से अनप्लीजेंट स्मेल आने लगती है, असहनीय स्मेल आने लगती है, एक बैड स्मेल आने लगती है, तो उसको हम क्या बोलते हैं? रेंसिडिटी। ये पूरा प्रोसेस, और उस फूड को क्या बोलेंगे? रेंसिड फूड। ठीक है, मतलब फूड स्पॉइल्ड हो गया है। ठीक है, अब इस स्थिति से बचाने में कौन मदद कर रहा है? antioxidants. तो antioxidants कुछ केमिकल सब्सटेंस होते हैं जो ऑक्सीडेशन को रोकते हैं, ठीक है, हमारे फूड को स्पॉइल होने से बचाते हैं। तो antioxidants क्या होते हैं हमने आज के वीडियो में ये समझा, किसको कहा जाता है, क्या एग्जाम्पल है जो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किए जाते हैं, कैसे ये रेंसिडिटी से बचाते हैं, रेंसिडिटी क्या होता है ये भी हमने आज के इस वीडियो में ही क्लियर किया। ठीक है, रेंसिडिटी से बचाने के लिए, फूड को रेंसिड होने से बचाने के लिए बहुत सारे तरीके होते हैं, उनमें से एक मेथड antioxidants का इस्तेमाल करना ये भी है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।